Rajyavardhan Rathore, स्वागत है आपका आज तक पर। 10 लाख रुपए का मुआवजा, एक सदस्य को नौकरी और एक मकान, इस बात को लेकर सहमति बनी, धरना खत्म हो गया, परिवार ने शव का, पुजारी का अंतिम संस्कार कर दिया शाम को, हमने तस्वीरें भी दिखाई।
जी धन्यवाद।
मामला खत्म हुआ कि नहीं?
देखिए, मामला अगर एक घटना से, और वो भी घटना के बाद सरकार का एक बड़ा मिनिमम बेसिक कदम उससे अगर खत्म हो जाता है तो ऐसी सियासत आपको सलाम हो। आप मेरी बात मत सुनिए, आप नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स को उठा के देखिए, राजस्थान पहले पायदान पर कहां पर है? फूड प्रोडक्शन में नहीं है, खेलों में नहीं है, किसी और प्रोडक्शन में नहीं है, वो क्राइम अगेंस्ट विमेन, महिला उत्पीड़न में नंबर वन है। आप लॉकडाउन में थे पिछले छह सात महीने, पिछले छह सात महीने के अंदर राजस्थान की राजधानी जयपुर के अंदर ढाई सौ केसेस रेप के हुए, दो हजार चार सौ से ज्यादा सेक्सुअल असॉल्ट के हुए। ये मैं किसी दूर दराज जिले की नहीं बात कर रहा, मैं राजस्थान की राजधानी जयपुर की बात कर रहा हूं। अगर आपको थोड़ा सा भी दुख या दर्द हो और किसी गरीब के ऊपर अगर खास तौर से अगर ये दर्द हो, तो बाड़मेर की घटना देखिए, दो दिन पहले हुई है, ज्यादा पुरानी भी नहीं है। एक चौदह साल की लड़की के साथ गैंगरेप हुआ, और एक हफ्ते पहले और चले जाइए बारह में चौदह साल और पंद्रह साल की लड़की के साथ गैंगरेप हुआ। इन्वेस्टिगेशन हुई भी नहीं है अभी, लेकिन मुख्यमंत्री जी ने कहा कि वो घूमने गई थी। ये घटनाएं अनेकों हैं, तभी तो नंबर वन है राजस्थान उसके ऊपर। अब आपको लगता है कि ये घटना चलती रहे और सरकार मुआवजा देते रहे तो मामला खत्म होता रहे। मैं आपको आपके माध्यम से आज ये बात कहता हूं जो प्रधानमंत्री मोदी जी बार-बार कहते हैं कि देश के अंदर कृपया करके कुछ चीजें ऐसी हो जिस जो राजनीति से परे हो। राष्ट्रीय सुरक्षा तो है और मसले हैं, लेकिन विमेन एम्पावरमेंट के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि इस ये परे होना चाहिए, इस पर राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए। अगर देश को संगठित रखना है तो जाति विशेष पे भी नहीं पड़ना चाहिए, ये बार-बार कहा जाता है। और क्या राहुल गांधी जी ने एक भी ट्वीट करा इस पुजारी के लिए? मैंने पहले कहा था कि ये वो गिद्ध है, राजनीतिक गिद्ध, जिनको यूपी के अंदर लाश दिखाई दे जाती है, लेकिन राजस्थान में जलता पुजारी दिखाई नहीं देता। इन्हें वहां की सियासत दिखाई दे जाती है, लेकिन एक सहमा राजस्थान दिखाई नहीं देता।
लेकिन Rajyavardhan जी, Rajyavardhan जी,
सरकार तो इन्हीं की है। क्या मुख्यमंत्री जी से बात करी?
क्या आप इस बात को इनकार कर पाएंगे कि आप लोग भी तो उसके बाद ही जागे जब इन्होंने हाथरस में जाके आपकी सरकार को एकदम गले पर हाथ डाल दिया कि आपके रहते ये सब हो रहा है और हम आपके दरवाजे आकर नारेबाजी कर रहे हैं।
जी
अगर ढाई सौ केस हो गए थे जयपुर में तो बीजेपी ने जो तेवर पिछले तीन दिन में दिखाया है वो पिछले तीन महीने में क्यों नहीं दिखाया?
देखिए, आप आज कवर कर रहे हैं तो आप ये, हम भाजपा से ये मत कहिए कि वो कार्यक्रम सरकार के खिलाफ कर रही थी या नहीं कर रही थी। आप ये मत पूछिए। आज आप वहां पहुंचे हैं, भारतीय जनता पार्टी तो एक एक केस पर है, हर जिले के अंदर जहां जहां केस हो रहे हैं वहां वहां भारतीय जनता पार्टी पहुंच रही है। खैर, मैं वापस आता हूं जो आपने बात करी। हाथरस के अंदर यूपी के मुख्यमंत्री जी से प्रधानमंत्री मोदी जी ने खुद बात करी। देश की सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी आज उसकी जांच कर रही है। जो भी जांच के अंदर आएगा उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। इन्वेस्टिगेशन हो रही है। वहां पर Congress के लोग पहुंचे तो वहां भाजपा के भी लोग पहुंचे। यहां राहुल गांधी पहुंचनी तो बात तो बहुत दूर है, एक उन्होंने ट्वीट भी नहीं करा। आज वो पुजारी बेजुबान है, उसके जख्म को मैं जुबान देता हूं। अगर राहुल गांधी अपने मां के बेटे हैं तो अपने राजस्थान के अंदर पहुंचे और उस पुजारी के परिवार को के संबल बांधे। ये तो बेसिक चीज है। क्या ये कर सकते हैं? क्या ट्वीट कर सकते हैं? आज हम रिक्वेस्ट करते हैं राहुल गांधी जी से, चलिए आप, आपका आना तो बड़ा कष्ट होगा आपको, आप ट्वीट करके अपनी कॉन्डोलेंसेस दीजिए। क्या देंगे वो? ये डबल स्टैंडर्ड्स क्यों?
काफी चुभ गया आपको उनका हाथरस आना, ऐसा लगता है।
मा, माफ कीजिए, माफ कीजिए, मुझे चुभ रहा है एक गरीब के परिवार के ऊपर से उसका साया हटना। माफ कीजिए, मुझे, मुझे कष्ट होता है, मुझे दुख होता है जब एक लड़की का बलात्कार हो, गैंग रेप हो, मुझे कष्ट होता है, आपको नहीं होता? ताज्जुब है। मैं, मेरे हाथ थोड़े कांप रहे हैं अभी गुस्से में, फौजी हूं और जो काम करता हूं दिल से करता हूं, जिस प्रधानमंत्री जी के लिए काम करता हूं वो दिल से करते हैं और जनता आज देख रही है। इसीलिए सोशल मीडिया पे आज आवाज बुलंद होती है लोगों की, जब वो बोलते हैं कि महिला उत्पीड़न के ऊपर डबल स्टैंडर्ड नहीं। क्या ये डबल स्टैंडर्ड नहीं है? आपसे मैं प्रश्न पूछता हूं, आप हमेशा हमसे प्रश्न पूछते हैं, आपसे मैं प्रश्न पूछता हूं, क्या राहुल गांधी ने अभी तक एक भी कॉन्डोलेंस का शब्द नहीं बोला? क्या ये डबल स्टैंडर्ड नहीं है?
बताइए,
ये सवाल हमने पूछा राजस्थान की सरकार के मंत्री प्रताप सिंह, वो आपको सुन भी रहे हैं।
बताइए। नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूं,
मैं बता रहा हूं ना आपको सर, मैंने उनसे ये सवाल पूछा तो उन्होंने जवाब क्या दिया?
मैं आपसे, प्रताप सिंह खाचरियावास, प्रताप सिंह खाचरियावास जी ने तो मैं जी
उन्होंने जवाब दिया कि हमारी पार्टी के स्थानीय नेता वहां पर थे और वो परिवार को मरहम लगा रहे थे, उनके जख्म पर सांत्वना दे रहे थे उनको, और सरकार ने जितना जरूरी था, जिसके लिए परिवार सहमत था, जो जो मांग कर रहा था वो कर दिया सरकार ने।
मीडिया आपकी आज तक है, आप तो तुरंत पहुंच जाते हैं हर जगह। आप जरा विजुअल्स दिखा दीजिए हम सबको कि वहां पे भारतीय जनता पार्टी के जो सभी नेता थे उनसे पहले Congress वाले पहुंचे हुए थे, जरा दिखाइए आप विजुअल्स। और जिनकी आपने बात करी वो देश, वो, वो राजस्थान के लोगों की रक्षा क्या करेंगे? अभी एक महीने या दो महीने पहले तो उन्होंने राजस्थान के राज्यपाल को कहा कि हम आपकी रक्षा नहीं कर सकते, अगर आपको जनता घेर लेगी तो हम आपकी रक्षा नहीं कर सकते। किसको कहा? राजस्थान के राज्यपाल को कहा। साधारण व्यक्ति कहां लाइन में लगेगा, उसकी सुरक्षा कहां से हो सकती है? आप सोच सकते हैं ना। आज राजस्थान के अंदर एक गरीब होना अपने आप में श्राप बन गया है। आज एक महिला होना राजस्थान के अंदर, अरे तो आपका नाम कहीं ना कहीं उस रिकॉर्ड में आ सकता है नंबर वन के, कमाल है। ये राजस्थान चाहिए। आप देख रहे हैं पिछले चार पांच महीने का रिकॉर्ड उठा के देखिए, राजस्थान सरकार कहां थी? पांच सितारा होटल में थी। कहां थी? पुलिस कहां लगी हुई थी? उनके कई घेरे लगे हुए थे ताकि पुलिस उनकी हिफाजत कर सके, शायद कोई बाहर से अंदर ना आ सके, शायद अंदर से कोई बाहर ना जा सके, वहां पुलिस लगी हुई थी। जो डीजीपी राजस्थान है उन्होंने तो इस्तीफा दे रखा है, उनका इस्तीफा अभी तक मंजूर नहीं हुआ। पुलिस वाले आत्महत्या कर रहे हैं, पुलिस के ऊपर फायरिंग हो रही है राजस्थान के अंदर। कहां है मनो, कहां जाएगा राजस्थान के पुलिस का मनोबल जब डीजीपी रेजिग्नेशन देकर बैठे हुए हैं? शायद वो ऊंचे पद पर जाना चाहते हैं।
आखिरी चीज पूछ रहा हूं,
हमें ऐसा राजस्थान नहीं चाहिए और हमें ऐसे राजस्थान की सरकार भी नहीं चाहिए जो ऑटो पायलट पर चल रही हो।
एक आखिरी चीज पूछ रहा हूं। हम्म हम्म आप ऑटो पायलट कह रहे हैं, प्रताप जी तो सचिन पायलट का नाम तक नहीं ले रहे थे।
जी
अब पता नहीं वो वाला पायलट वही है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं या दूसरा पायलट है। लेकिन इस गंभीर चर्चा में एक सवाल आखिरी चलते चलते बस
देखिए, ये सरकार तो बिना पायलट के और बिना पैराशूट के ये तीन साल में क्रैश होगी।
आखिरी चीज, आज शाम को ही उत्तर प्रदेश के बागपत में भी एक साधु का शव यमुना नदी में बहता मिला है और उसके शरीर पर चोट के निशान हैं, यह कहा गया। और हमारे साथ जो साधु संत उस चर्चा में थे उन्होंने कहा हमें गारंटी चाहिए हर सरकार से साधु संतों की सुरक्षा की, कम से कम बीजेपी शासित राज्यों में। आप ये गारंटी देंगे?
देखिए, जो सरकार चाहे राज्य में हो या केंद्र में, उनकी जिम्मेदारी है कि वो अपने मतदाताओं, अपने नागरिकों की सुरक्षा बना के रखें। ये हमारे समाज की भी जिम्मेदारी है कि एक माहौल हम ऐसा बनाएं जहां हमारी बहू बेटियां आराम से रह घूम सके और धर्म का पालन करने वाले भी सुरक्षित रह सके, हर व्यक्ति सुरक्षित रह सके। क्या यह दायित्व नहीं है हर सरकार का? हर सरकार का दायित्व है। लेकिन कुछ केस अगर हो तो उन पर तुरंत कार्रवाई भी हो और माहौल ऐसा बने कि वो जो चंद केस भी हो रहे हैं, वो जो देख रहा है उसे लगना चाहिए मैं ऐसी कहीं गलती ना कर बैठूं कि कहीं अपने आपा खो दूं और कहीं कोई गलत काम कर दूं, क्योंकि सजा मिले तो बड़ी कड़ी सजा मिलेगी। मैंने कहा कि फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बलात्कार बलात्कारों के लिए हमारी सरकार ने, मोदी सरकार ने कानून बदला, जो पेनल्टी है रेप की उसको बढ़ाई, जो 12 साल की बच्चियों से कम से अगर रेप हो तो 20 साल मिनिमम जेल और सबसे ज्यादा सजाए मौत। फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बनवाए। किस स्टेट ने, किस राज्य ने अभी तक फास्ट ट्रैक कोर्ट नहीं बनाए? राजस्थान और बंगाल, एक भी फास्ट ट्रैक कोर्ट नहीं बना अभी तक। यह नियत है। क्यों? परवाह नहीं है। एक परिवार सुरक्षित रहना चाहिए। मैं जानना चाहता हूं आपके माध्यम से कि ऐसी कौन सी चीज है, कमजोरी है जो राजस्थान के मुख्यमंत्री ने पकड़ी हुई है कि आज राहुल गांधी उनके खिलाफ कुछ बोल नहीं रहे, आज वहां पर जा नहीं रहे। ऐसी कौन सी कमजोरी है इस परिवार की जो मुख्यमंत्री राजस्थान ने पकड़ी हुई है कि अपने मित्र पायलट का भी बिना पैराशूट के हाथ छोड़ दिया?
धन्यवाद Rajyavardhan Rathore.